नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Uttarakhand GK Very Easy Tricks में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे काफ़ी महत्वपूर्ण 30 प्रश्नोत्तरों के बारे में। दोस्तों आज की वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए वर्ल्ड जीके, हिंदी, कुछ प्रश्न साइंस के तथा कुछ Uttarakhand Gk से लेके आया हूँ। टोटल 30 प्रश्नों का सेट होगा, जिसमें हम कुल मिला के 100 से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैं आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में प्लीज़ प्रतिक्रिया दीजिएगा दोस्तों कि इस टाइप के प्रैक्टिस सेट्स कैसे रहेंगे। थर्टी क्वेश्चंस मैं आज ला रहा हूँ आपके लिए। अगर आप लोगों के बहुत सारे लोगों के कमेंट आएंगे तो उसके बेसिस पे मैं आज से इसी टाइप के सेट्स लाऊंगा, जिसमें वर्ड जीके या फिर हमारा जो जीएस का पोर्शन है और हिंदी का पोर्शन है और उसी के साथ साथ Uttarakhand Gk के भी कुछ क्वेश्चन कवर अप किए जाएंगे। तो प्लीज़ आप लोगों की राय काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है। अगर आप लोग 25 से 30 लोग भी कमेंट बॉक्स में बताते हैं कि इस टाइप का सीक्वेंस सही है तो आज से मैं इस टाइप के ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लाऊंगा, वरना मैं हम अपनी पुरानी वाली सीरीज ही चालू करेंगे जो कि हम पहले से चलाते आ रहे हैं उत्तराखंड के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो अगर दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारा पहला क्वेश्चन है कि दीन ए दिलाही इलाही का विरोध किसने किया था, यानी कि दीन ए इलाही धर्म था, इसका विरोध किसने किया था? तो ये किया था भगवान दास तथा मानसिंह ने। अब दोस्तों सबसे पहली बात आती है कि दीन ए इलाही क्या था, तो दीन ए इलाही एक धर्म था जिसकी शुरुआत किसने की थी दोस्तों? अकबर ने दीन ए इलाही धर्म की शुरुआत की थी। आप लोग सभी क्वेश्चंस नोट करते हुए चलिएगा तो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि दीन इलाही का विरोध किसने किया था, तो भगवान दास और मान सिंह ने किया था। दीन इलाही क्या था? एक प्रकार का धर्म था दोस्तों, जिसकी शुरुआत किसने की थी? अकबर ने की थी। और दीन इलाही धर्म को स्वीकार करने वाला पहला हिंदू व लास्ट हिंदू शासक कौन था, मतलब प्रथम और अंतिम हिंदू शासक कौन था? वो था दोस्तों बीरबल। बीरबल को हम किस नाम से जानते हैं? महेश दास के नाम से जानते हैं। और भगवान दास तथा मान सिंह ने दीन इलाही धर्म का विरोध किया था। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है इससे कि दीन इलाही धर्म स्वीकार करने वाला प्रथम हिंदू, प्रथम व लास्ट अंतिम हिंदू शासक कौन था? तो महेश दास था, जिसको बीरबल नाम से भी जाना जाता है। और दीन इलाही धर्म किसने शुरू कराया था? अकबर ने शुरू कराया था 1582 में। ठीक है, तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है इससे रिलेटेड ये। दूसरा हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए उसकी मृत्यु हो गई, यह कथन किसका है? तो ये था दोस्तों, यह कथन था लेन लूप का। लेन लूप ने हुमायूं के ऊपर यह कहा था कि लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए उसकी मृत्यु हो गई, क्योंकि दोस्तों जब 1530 में बाबर की मृत्यु के बाद हुमायूं राजगद्दी पर बैठा तो हुमायूं ने 1540 तक शासन किया, लेकिन बिलग्राम और कन्नौज का युद्ध जब हमारा 1540 में हुमायूं वर्सेस शेरशाह सूरी के मध्य हुआ तो उसमें हुमायूं हार गया, जिसके कारण दिल्ली पर शेरशाह सूरी का आधिपत्य हो गया तथा हुमायूं से या मुगल संतुलन का अंत हो गया। उसके पश्चात दोस्तों हुमायूं काफ़ी जगह फिरता रहा, घूमता रहा। उसके पश्चात कुल मिला के जब हमारा 1555 में फिर से दोस्तों मच्छीवाड़ा या सरहिंद का युद्ध हुआ, जिसमें कि क्या हुआ, हुमायूं फिर से जीता तथा इसने जो सूर साम्राज्य के राजा थे उस टाइम उनको पराजित किया। इसके पश्चात 1555 में ये दोबारा से मुगल साम्राज्य ने दिल्ली पर लेकिन 1556 में इसकी हो गई सीढ़ियों से गिरने के कारण। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मृत्यु कैसे हुई, तो ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है। सीढ़ियों से गिरने के कारण, जो कि इस सैर मंडल पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण इसकी मृत्यु हुई थी। और ये सैरमंडल पुस्तकालय कहाँ स्थित है, तो ये दीनपनाह भवन में स्थित है, जिसका निर्माण किसने करवाया था, हुमायूं ने कराया था पंद्रह सौ पचपन, पंद्रह सौ तैंतीस ईस्वी में। और दीनपनाह नामक भवन कहाँ स्थित है, तो ये दिल्ली में स्थित है, ठीक है। तो ये इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे। इसी कारण सीढ़ियों से गिरने के कारण इनकी मृत्यु हो गई थी। इसी कारण लेन लूप ने कहा था कि जिंदगी भर ये लड़खड़ाते रहे और लड़खड़ाते हुए इनकी मृत्यु हो गई सीढ़ियों से गिरने के कारण। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स था, आप लोग नोट करते हुए चलिएगा। अगला हमारा क्वेश्चन है कि वैदिक काल में स्वेच्छा से दिया जाने वाला उपहार क्या कहलाता था। तो दोस्तों वैदिक काल में स्वेच्छा स्वेच्छा से दिया जाने वाला उपहार बलि कहलाता था। जिस प्रकार से आजकल हम टैक्स देते हैं, उसी पश्चात उसी प्रकार से वैदिक काल में स्वेच्छा से जो उपहार दिया जाने वाला उपहार बलि कहलाता था। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अशोक नाम का प्रयोग किस अभिलेख में हुआ है। तो दोस्तों अशोक नाम का अभिलेख मतलब प्रयोग किस अभिलेख में हुआ है, तो ये हुआ है मास्की और गुर्जरा अभिलेख में अशोक नाम का प्रयोग हुआ है। अशोक के बारे में तो आप सभी लोगों को पता होगा दोस्तों कि अशोक का ही दूसरा नाम था क्या, इनको प्रियदर्शी भी कहा गया है, ठीक है। और शिलालेखों का प्र, जो प्रचलन था सर्वप्रथम अशोक ने ही चालू किया था। अशोक के बारे में दोस्तों वैसे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, लेकिन हम यहाँ पे उतना कवर अप नहीं कर सकते हैं, लेकिन इससे रिलेटेड एक दो फैक्ट्स मैं आपको बता देता हूँ कि सांची का स्तूप किसने बनवाया था, तो सांची का स्तूप अशोक ने बनवाया था। यह कहाँ स्थित है, मध्य प्रदेश में स्थित है। काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा गया है। ऐसे ही दूसरा क्वेश्चन बन जाता है कि श्रीनगर की स्थापना किसने करी, तो श्रीनगर की स्थापना अशोक ने करी थी, ठीक है। और नेपाल में देवपत्तन की स्थापना किसने करी, तो नेपाल में देवपत्तन की स्थापना अशोक ने की थी। अशोक की कलिंग, अशोक का कलिंग युद्ध आप सभी लोगों को पता होगा, जो कि दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व हुआ था, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट था। कलिंग युद्ध किस किस के मध्य हुआ था, तो अशोक, अशोक के टाइम पे कलिंग युद्ध हुआ था। कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ था। तो अशोक के बारे में काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं दोस्तों। जब मैं वर्ल्ड जी के अभी सोच रहा हूँ चालू करने की, आप लोग उस पर भी अपनी राय दीजिएगा। अगर हो जाए वर्ल्ड जी के चालू तो मैं उसमें आपको ये डिटेल में बताऊंगा अशोक के बारे में और जो भी हमारे टॉपिक्स आएंगे। तो ये सब कुछ अशोक के बारे में था। और अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी था, उपगुप्त इसके गुरु थे, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, अभी आप इतना नोट कर लीजिएगा। अगला है कि अकबर ने जगत गुरु की उपाधि किसे दी थी, तो अकबर ने दोस्तों जगत गुरु की उपाधि दी थी हरिविजय सूरी को, ठीक है। अकबर ने जगत गुरु की उपाधि दी हरिविजय सूरी को। और अकबर काफ़ी महत्वपूर्ण राजा थे दोस्तों मुगल साम्राज्य के, मुगल वंश के, जो कि पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच ईस्वी तक गद्दी में बैठे थे। और अकबर मुगल राजवंश का सबसे अधिक, सबसे सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला शासक था। तो डायरेक्टली ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा गया कि मुगल राजवंश में सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला शासक कौन था, तो वो था हमारा अकबर, ठीक है। और अकबर के बारे में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, वो मैं आपको बाद, बाद में बताऊंगा कभी, जैसे कि पानीपत का सेकंड युद्ध जो कि काफ़ी फेमस है, काफ़ी बार पूछा गया है कि पानीपत का सेकंड युद्ध कब हुआ था, तो पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था अकबर वर्सेज हेमू के मध्य, जिसमें अकबर जीता था। और इस युद्ध का नेतृत्व किया था बैरम खान ने। और जजिया कर को किसने समाप्त किया था, तो जजिया कर को भी समाप्त किया था अकबर ने। और स्टार्ट किसने किया था जजिया कर को, ये किया था मोहम्मद बिन कासिम ने। तो आप ये नोट कर लीजिएगा, जजिया कर को समाप्त किसने किया, अकबर ने किया था। स्टार्ट किसने किया था, मोहम्मद बिन कासिम ने किया था। लेकिन अकबर ने जब जजिया कर को समाप्त कर दिया, उसके पश्चात कुछ टाइम बाद औरंगजेब ने फिर से जजिया कर को स्टार्ट कर दिया था। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं दोस्तों, आप इसे नोट करते हुए चलिएगा। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है। तो दोस्तों भारत का प्रथम विधि अधिकारी होता है महान्यायवादी। और महान्यायवादी के बारे में हम कौन से आर्टिकल में पढ़ते हैं, तो महान्यायवादी के बारे में पढ़ते हैं हम आर्टिकल छिहत्तर में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन जाता है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि संसद किस आर्टिकल के अंतर्गत राज्य सूची के विषय में कानून बना सकती है। दोस्तों संसद आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत राज्य सूची के विषय में कानून बना सकती है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण फैक्ट्स है। और दोस्तों राज्य सूची, समवर्ती सूची, संघ सूची यह कौन सी अनुसूची में आते हैं, तो ये सातवीं अनुसूची में आते हैं। संविधान की प्रमुख अनुसूचियां दोस्तों आठ थी जब संविधान बनाया गया था, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम पे टोटल बारह अनुसूचियाँ हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, जिसमें कि हमारा सातवीं अनुसूची जो है उसमें संघ सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची के बारे में बताया गया है। जो राज्य सूची होती है वो स्टेट गवर्नमेंट के लिए होती है, संघ सूची सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए होती है, और जो समवर्ती सूची होती है वह स्टेट और सेंट्रल दोनों गवर्नमेंट के लिए होती है। एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया है। और दोस्तों अगर पूछा जाएगा कि संघ सूची में कुल कितने विषय हैं, तो संघ सूची में मूल रूप से अट्ठानवे विषय हैं, राज्य सूची में इकसठ विषय हैं और समवर्ती सूची में मूल रूप से सैंतालीस विषय हैं। तो ये रिकॉर्ड थोड़ा सा ऊपर नीचे भी हो सकता है क्योंकि ये चेंज होते रहते हैं। आप लोग इसे नोट कर लीजिएगा। UK ट्रिपल एस सी ने एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि संघ सूची में कितने विषय होते हैं, तो संघ सूची में उसका आंसर उसने 97 दिया था मूल रूप से, लेकिन प्रेजेंट टाइम पे 98 है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि हाउस ऑफ पीपुल्स को लोकसभा का नाम कब दिया गया। दोस्तों हाउस ऑफ पीपुल्स को लोकसभा का नाम दिया गया उन्नीस सौ चौवन में। और दोस्तों लोकसभा के बारे में हम कौन से आर्टिकल में पढ़ते हैं, तो लोकसभा के बारे में हम आर्टिकल इक्यासी में पढ़ते हैं। इसको निम्न सदन या अस्थायी सदन भी कहा जाता है। और अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि लोकसभा की स्थापना कब हुई थी, तो ये थी छह मई उन्नीस सौ बावन ईस्वी को लोकसभा की स्थापना हुई थी। और लोकसभा के जो कार्य सदस्य होते हैं उनकी मिनिमम आयु कितनी, मतलब उनका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है दोस्तों, पाँच वर्षों का होता है। और लोकसभा में वर्तमान में कितनी सीटें हैं, तो पाँच सौ पैंतालीस सीटें हैं, जिसमें से पाँच सौ तीस सीटें राज्य की, तीन, तेरह सीटें केंद्र शासित प्रदेशों की और दो सीटें एंग्लो इंडियंस की हैं। और 25 वर्ष से लोकसभा सदस्य की मिनिमम आयु होती है, तो डायरेक्टली काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है कि संसद का निम्न सदन या अस्थायी सदन किसे कहा जाता है, तो लोकसभा को कहा जाता है। आर्टिकल इक्यासी में। और लोकसभा की स्थापना कब हुई थी, तो छह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। लोकसभा का अध्यक्ष कौन होता है, तो लोकसभा अध्यक्ष होता है। और भी काफ़ी रिलेटेड फैक्ट्स हैं, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे कभी। अगला दोस्तों हमारा कि समय साक्षी है उपन्यास के लेखक कौन है, दोस्तों समय साक्षी है उपन्यास के लेखक है हिमांशु जोशी जी, जो कि उत्तराखंड से ही संबंध रखते हैं। काफी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला हमारा दसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि कुमाऊं संस्कृति क्लब हुक्का क्लब की स्थापना किसने करी थी, तो कुमाऊं संस्कृति क्लब हुक्का क्लब की स्थापना उन्नीस सौ छह में चिरंजीवी लाल ने करी थी। तो काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन जाता है ये भी, चिरंजीवी लाल ने उन्नीस सौ छह में कुमाऊं संस्कृति क्लब हुक्का क्लब की स्थापना की। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उत्तरांचल प्रदेश नामक पुस्तक के लेखक कौन है, तो उत्तरांचल प्रदेश नामक पुस्तक के लेखक है हमारे भगत सिंह कोश्यारी जी, जो कि अभी नैनीताल सीट से सांसद हैं वर्तमान समय में। बारहवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा 26 जनवरी 2018 को राज्य की झांकी की थीम क्या थी, तो उत्तराखंड राज्य सरकार द्वारा जो 26 जनवरी 2018 को झांकी निकाली गई थी दोस्तों दिल्ली में, उसकी जो थीम थी वो थी ग्रामीण जो थी ग्रामीण पर्यटन से रिलेटेड। आप लोगों ने देखा होगा कि जब रथ जा रहा था उसमें ग्रामीण पर्यटन एक मूर्ति टाइप की बनी हुई थी और चारों ओर उत्तराखंड के कल्चरल प्रोग्राम्स हो रहे थे। ठीक है, अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि केदारखंड में बौद्ध चल किसे कहा गया है, तो दोस्तों केदारखंड में बौद्ध चल कहा गया है नंदा देवी पर्वत को। नंदा देवी पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है, तो ये चमोली में स्थित है और इसकी जो हाइट है वो है सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर। उत्तराखंड की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी कौन सी है, तो वह है नंदा देवी पर्वत श्रेणी। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन जाते हैं और इसके बारे में मैं Uttarakhand Geography में आपको बता चुका हूँ, अगर आपने वो पार्ट्स नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड में बेगार आंदोलन में पहली बार राजनीतिक गिरफ्तारी किसकी हुई थी, तो दोस्तों उत्तराखंड में कुली बेगार आंदोलन में पहली बार राजनीतिक गिरफ्तारी हुई थी मोहन सिंह की। ठीक है, कुली बेगार आंदोलन का के बारे में भी मैं आपको काफ़ी बार बता चुका हूँ। और अगर इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा कि उत्तराखंड में प्रथम बार जेल जाने वाली महिला कौन थी, तो वो थी हमारी बिस्नी देवी शाह। और दोस्तों कुली बेगार आंदोलन का अंत कब हुआ था, तो ये हुआ था तेरह से चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को बागेश्वर में सरयू नदी के किनारे उत्तरायणी कौतिक जो मेला लगता है उसके अवसर पर। तो ये डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया है। और इसकी आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो कुली बेगार आंदोलन की शुरुआत हुई थी खत्याड़ी गांव अल्मोड़ा से, जो कि उन्नीस सौ इक्कीस में हुई थी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था दोस्तों, इसके बारे में पहले ही बता चुका हूँ, इसलिए ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। अगला पंद्रहवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड का पहला गांव जो पूरी तरीके से वाईफाई से युक्त होने वाला गांव बन गया है कौन सा है, तो करंट अफेयर का क्वेश्चन है, हो सकता है कि एग्जाम से पूछा जाए। तो उत्तराखंड का पहला गांव जो पूरी तरीके से वाईफाई से युक्त होने वाला गांव बन गया है वो है दुधली डोईवाला, जो कि कहाँ पड़ता है, देहरादून में पड़ता है। दुधली डोईवाला गाँव उत्तराखंड का पहला गाँव है जो कि वाईफाई युक्त होने वाला गाँव बन गया है। अगला हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड में परियों का देश नाम से कौन सा पर्वत प्रसिद्ध है? तो उत्तराखंड में परियों का देश नाम से कौन सा पर्वत प्रसिद्ध है? तो यह है खैंट पर्वत, जो कि कहाँ पड़ता है? टिहरी गढ़वाल में पड़ता है। तो खैंट पर्वत उत्तराखंड में परियों का देश नाम से प्रसिद्ध पर्वत है। अगला हमारा सत्रहवां क्वेश्चन दोस्तों हिंदी का, कि हिंदी की आदि जननी किसे माना जाता है? तो हिंदी का आदि जननी भाषा मानी जाती है संस्कृत, क्योंकि हिंदी का जो विकास हुआ वह संस्कृत से ही हुआ ऐसा माना जाता है। तो दोस्तों हिंदी की आदि जननी माना जाता है संस्कृत को, लेकिन अगर हम हिंदी के विकास क्रम की बात करें तो वो है हमारा संस्कृत, संस्कृत के बाद पाली, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश, फिर अवहट्ट, फिर प्राचीन या प्रारंभिक हिंदी। ये मैं हिंदी के पहले पार्ट्स में आपको बता चुका हूँ। तो अगर क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि हिंदी भाषा के इतिहास का आरंभ कौन सी भाषा से माना जाता है या हिंदी के विकास का आरंभ किससे माना जाता है, तो वो अपभ्रंश से माना जाता है, ठीक है। लेकिन अगर हिंदी की आदि जननी किसे माना जाता है तो वो माना जाता है संस्कृत को। अगला है हमारा दोस्तों अनुनासिक व्यंजन क्या होते हैं? तो जो हमारे वर्ग के पंचमाक्षर होते हैं वो कहलाते हैं हमारे अनुनासिक व्यंजन। तो स्वर और व्यंजनों के ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, उस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बताया था। जो भी हमारे दोस्तों वर्ग होते हैं जैसे कि क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, इनका जो अंतिम अक्षर होता है, अंतिम वर्ड जो होता है वही होता है हमारा अनुनासिक व्यंजन, ठीक है। वर्ग के पंचमाक्षर या अंतिम अक्षर हमारे अनुनासिक व्यंजन कहलाते हैं, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है कि कृदंत प्रत्यय किन शब्दों के साथ जुड़ते हैं? तो जो हमारे कृदंत प्रत्यय होते हैं दोस्तों वह क्रिया के साथ जुड़ते हैं। और प्रत्यय क्या होते हैं? किसी भी शब्द के अंतिम में हम जो शब्द यूज करते हैं उनको कहते हैं प्रत्यय। और उपसर्ग क्या होते हैं? जो हम स्टार्टिंग में यूज करते हैं वो होते हैं हमारे उपसर्ग। जैसे अनुनासिक, अनुनासिक में अनु क्या है? उपसर्ग है, ठीक है, क्योंकि हम उसको आगे ऐड कर रहे हैं। और दोस्तों जैसे कि हमारा एग्जाम्पल होता है लेखक, तो अगर हम लेखक को तोड़ेंगे तो तोड़ेंगे लिख धन अक, तो ये बन जाएगा लेखक। तो यहाँ पे प्रत्यय क्या होगा हमारा? अक, जो कि अंत में यूज होता है। अगला हमारा क्वेश्चन है बीसवां कि कृत्रिम शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो कृत्रिम शब्द का विलोम शब्द है हमारा नैसर्गिक। काफी बार पूछा गया है एग्जाम्स में, इसीलिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चन पुटअप किया है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि किस रस को रस को रसराज कहा जाता है? तो श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। और दोस्तों अगर श्रृंगार रस के बारे में पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि वैसे रस क्या होते हैं, तो कोई भी ऐसे वर्ड या कोई भी ऐसी लाइंस जो कि क्या करते हैं हमारा, जिनको पढ़ने में हमें क्या करता है आनंद आता है या मतलब काफ़ी आनंदपूर्वक हम वो पढ़ते हैं, तो वो कहलाते हैं हमारे रस। मतलब जिससे कि किसी भी काव्य की शोभा बढ़ती है या काव्य को पढ़ने में या सुनने में जिससे आनंद की अनुभूति होती है उसे कहते हैं हम रस। तो जो श्रृंगार रस होता है इसी को हमारा रसराज कहा जाता है, रसों का राजा। इसका जो स्थायी भाव होता है वो होता है दोस्तों रति या प्रेम, ठीक है। और अगर रसों की कुल संख्या कितनी है, रस कितने प्रकार के होते हैं, तो दोस्तों रस होते हैं ग्यारह प्रकार के। लेकिन अगर स्थायी भाव के आधार पर रस कितने प्रकार के होते हैं यह पूछा जाएगा, तो स्थायी भाव के आधार पर रस होते हैं हमारे नौ प्रकार के, ठीक है। तो श्रृंगार रस, का जो स्थायी भाव होता है वो है रति या प्रेम। अगला हमारा क्वेश्चन है कि कबीर बाणी को बाणी का डिटेक्टर किसने कहा था? तो दोस्तों हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कबीर को बाणी का डिटेक्टर कहा था, कबीरदास को। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है सुंदरता की देवी किस ग्रह को कहा जाता है? तो दोस्तों सुंदरता की देवी ग्रह कहा जाता है हमारा शुक्र ग्रह को। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछा गया है कि सुंदरता की देवी किस ग्रह को कहा जाता है? तो सुंदरता की देवी कहा जाता है हमारा शुक्र को। शुक्र के बारे में और भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ कि पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी की बहन भी शुक्र को कहा जाता है। सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? तो सबसे गर्म ग्रह हमारा शुक्र है। सर्वाधिक चमकीला ग्रह कौन सा है? तो वो शुक्र है। सुंदरता की देवी कौन सा ग्रह है? तो वो शुक्र है। भोर का तारा कौन सा ग्रह है? तो वह शुक्र है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे पॉइंट, आप फिर से नोट करना चाहते हैं कर लीजिएगा। पृथ्वी की बहन, सबसे चमकीला ग्रह, सबसे गर्म ग्रह, सुंदरता की देवी, भोर का तारा, सब शुक्र को ही कहा जाता है, ठीक है। और छठा सबसे बड़ा ग्रह है ये एक हिसाब से। और पृथ्वी के सबसे पास का ग्रह कौन सा है? ये भी हमारा शुक्र ही है। अगला हमारा चौबीसवां क्वेश्चन है कि फाइबर गोल्ड कहा जाता है, तो दोस्तों फाइबर गोल्ड कहा जाता है जूट को, ठीक है। जूट का दूसरा नाम है फाइबर गोल्ड। पच्चीसवां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा कि सिनेबार किसका अयस्क है? दोस्तों सिनेबार मरकरी यानी कि एच जी का अयस्क है, ठीक है। अगला छब्बीसवां क्वेश्चन है कि रोल्ड गोल्ड किसका मिश्रण होता है? तो दोस्तों कॉपर और एल्यूमिनियम का मिश्रण होता है हमारा रोल्ड गोल्ड, ठीक है। सी आर जी ओ भी कहते हैं इसे, कोल्ड रोल्ड ग्रेन ओरिएंटेड इस टाइप से। तो रोल्ड गोल्ड किसका मिश्रण होता है? तो कॉपर और एल्यूमिनियम का मिश्रण होता है। अगला हमारा सत्ताईसवां क्वेश्चन कि जम्मू की सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है हमारा जम्मू कश्मीर में। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया एग्जाम्स में कि सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो यह है हमारा जम्मू कश्मीर में। अगला है अट्ठाईसवां क्वेश्चन हमारा कि पेलेग्रा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो पेलेग्रा रोग विटामिन बी फाइव की कमी से होता है। पेलेग्रा रोग विटामिन बी फाइव की कमी से होता है। अगला हमारा उनतीसवां क्वेश्चन है कि वीरपुत्र को जन्म देने वाली स्त्री के लिए एक शब्द बताइए। तो वीरपुत्र को जन्म देने वाली स्त्री के लिए एक शब्द है हमारा वीर प्रसु। काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम से पूछा गया कि वीरपुत्र को जन्म देने के वाली स्त्री के लिए एक शब्द बताइए, तो वह हमारा वीर प्रसु। अगला हमारा इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों कि भारतमाला परियोजना की शुरुआत कब से हुई थी? तो भारतमाला परियोजना की शुरुआत हुई थी हमारा वर्ष 2015 से। तो दोस्तों भारतमाला जो परियोजना थी इसकी शुरुआत हुई थी हमारी इकतीस जनवरी जुलाई 2015 से, और यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा चालू की गई एक परियोजना थी। काफ़ी बार एग्जाम्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया। अब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं क्योंकि काफ़ी महत्वपूर्ण है उत्तराखंड के पॉइंट ऑफ व्यू से। भारतमाला परियोजना एक राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना है दोस्तों। इसके तहत क्या होता है कि जो हमारे नए राजमार्ग होते हैं या फिर जो पुराने राजमार्ग होते हैं जिनके काम अभी तक अधूरे हैं, तो वह सारे पूरे किए जाते हैं। इसमें सीमा और अंतर्राष्ट्रीय मतलब जो सीमा वाले जो क्षेत्र होते हैं उनको सम्मिलित किया गया है। बंदरगाह, सड़क, राष्ट्रीय गलियारों, नेशनल कॉरिडोर्स को ज़्यादा बेहतर बनाना और विकसित करना इनका जो मेन एम है, ठीक है। इसके अलावा जो हमारे पिछड़े इलाके होते हैं दोस्तों, या धार्मिक या पर्यटन स्थल होते हैं, उनको जोड़ने के लिए भी राष्ट्रीय राजमार्ग बनाए जाने हैं भारतमाला परियोजना के अंतर्गत। चार धाम जो कि हमारे केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री, गंगोत्री के बीच संयोजकता बेहतर करने के लिए भी भारतमाला परियोजना की शुरुआत की गई है। यानी कि यह चारों जो धाम है एक दूसरे से लिंकअप हो सके, इनकी राज व्यवस्था, राष्ट्रीय राजमार्ग व्यवस्था सही हो सके, जिसके लिए क्या किया, भारतमाला परियोजना की शुरुआत की गई है। मेनली यह दोस्तों किससे रिलेटेड है, तो राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना से संबंधित है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे 30 प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण थे, जिसके बेसिस पे I think अगर आप लोगों ने नोट किया होगा एक एक प्रश्न, तो हमने 100 के आसपास प्रश्न डिस्कस कर लिए होंगे। तो प्लीज़ आप लोग अपने रिव्यूज़ दीजिएगा आज की इस वीडियो के ऊपर, क्योंकि अगर इसी टाइप के पार्ट्स बनाने होंगे तो मैं सारा कवर अप करूँगा। हिंदी, हिंदी के भी कुछ क्वेश्चन कवर अप हो जा रहे हैं, जीके के भी कुछ क्वेश्चन कवर हो जा रहे हैं, उत्तराखंड के भी हो जा रहे हैं और अदर पार्ट्स के भी हो जा रहे हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने, आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching the video, see you next time.